जोड़ों की दर्द या गठिया जब किसी को हो जाता है तो उस पर्सन के साथ साथ उसके देख रेख करने वाले पर्सन को भी बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि उनकी देख रेख करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि जहाँ भी लेके जाना उनको पकड़ के लेके जाना पड़ता है। तो गठिया जब हो जाए तो आप उसमें आर्कटिक सी इस्तेमाल करें, जिसकी तीन सॉफ्ट जेल आपने डेली खानी है विद मील। उसके साथ आप एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करें। एलोवेरा जेल का इस्तेमाल आप सुबह खाली पेट करें और आधे पौने घंटे का गैप रख के उसके बाद आप पानी पिएँ, उसके बाद ही कुछ खाएँ। इसके साथ हीट लोशन और एमएसएम जेल दोनों को मिक्स करके जहाँ जहाँ आपको प्रॉब्लम है वहाँ वहाँ लगाना ना भूलें। हो सके तो सुबह शाम उसकी मसाज करें, क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। और साथ में सी प्लस की जो टैबलेट्स होती हैं वो चार से छः रोज़ च्यू करें, ये भी हमारे जॉइंट्स को हेल्दी बनाने का बहुत अच्छा काम करती है। साथ में ध्यान रखना कि जब भी ये प्रोडक्ट आपने किसी से लेने हैं तो हमेशा फॉरएवर के डिस्ट्रीब्यूटर से लें और जो प्रोडक्ट का जब इस्तेमाल करना है उसको अच्छी तरह से समझ लें, क्योंकि कई बार क्या होता है कि पाँच पाँच छः छः या दस दस दिन बाद इनकी डोज में चेंजेस करने पड़ सकते हैं, क्योंकि जो सप्लीमेंट्स होते हैं तो जब हम इसका इस्तेमाल शुरू करते हैं तो कई बार क्या होता है कि हमारी प्रॉब्लम बढ़ जाती है, लेकिन उससे घबराए नहीं। इसको हीलिंग क्राइसिस का नाम भी दिया जाता है कि जब आप कोई चीज़ खाते हो पहली बार तो वो थोड़ा सा रिएक्शन आपकी बॉडी के साथ करती है, लेकिन वो एक अच्छा साइन होता है कि हाँ आपको फ़र्क पड़ना शुरू हो गया है। तो हमेशा डिस्ट्रीब्यूटर से ख़रीदें, इसको खाने का तरीका अच्छे से समझें और साथ में जो भी आपकी मेडिसिन चल रही है वो अपने डॉक्टर से उसकी सलाह ज़रूर लें। डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। आप और कौन सी बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि ये जानकारी बहुत सारे लोगों तक पहुंच सके। मेरी तरफ से इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you so much.